हेलो welcome back guys, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी फॉर स्टॉक्स। So guys आज है 23 September 2022 और इस वीडियो में आज एक बार फिर से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स एंड टारगेट्स आने वाले हैं। कल जो फ्राइडे का सेशन है उसमें कैसे हो सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे आज हम लोग निफ्टी की। तो निफ्टी की जो क्लोजिंग है वो माइनस में यानी कि गिरावट के साथ निफ्टी क्लोज हुआ है। जैसे ही कल वाली वीडियो में मैंने डिस्कस किया ही था कि रेट हाइक अगर 0.75 होता है तो वो ज़्यादा चिंता का कारण है, क्योंकि इसका मतलब ये है कि सरकार जो है कहीं ना कहीं मान रही है, यूएस की सरकार जो है और उनका जो फेड है वो मान के चल रहा है कि अभी जो इन्फ्लेशन है, रिसेशन का जो पीक लेवल है वो अभी आया नहीं है। इसका मतलब आगे चल के सिचुएशन और ख़राब हो सकती है, इसीलिए उन्होंने 0.75 का ही रेट हाइक किया है और इसी वजह से हमारे बाज़ार आज रेड में क्लोज हुए। प्लस अगर हम बात करेंगे यूएस मार्केट, तो यूएस मार्केट भी रेड में ही क्लोज हुए और अभी भी रेड में ही इनकी ट्रेडिंग चल रहा है। तो आज मार्केट कहाँ पर ओपन किया? सत्रह छः सौ नौ पर मार्केट ओपन किया, जबकि कल मार्केट क्लोज हुआ था सत्रह सात सौ अठारह पर। पर अच्छी बात यह थी कि मार्केट जहाँ पर ओपन हुआ वहाँ से मार्केट ने सत्रह सात सौ बाईस का हाई बनाया। ये है मार्केट का आज का सिनेरियो। तो मार्केट खोलते के साथ ही छोटा सा डिप आया, डिप के बाद मार्केट ने यहाँ पर हम लोगों को हाई बना दिया और ये मार्केट ने एक हाई बना के दिया। यहाँ पर मार्केट ने सत्रह सात सौ बाईस का हाई बनाया, सात सौ बाईस का तो यहाँ पर बनाया था, बट यहाँ पर सत्रह सात सौ बीस के आसपास का हाई बनाया। और फर्स्ट फिफ्टीन मिनट की थ्री कैंडल्स के बाद अगली कैंडल से मार्केट में गिरावट स्टार्ट हुई। गिरावट में मार्केट ने आज जो सपोर्ट बनाया वो लगभग सत्रह हज़ार पाँच सौ पच्चीस के आसपास का सपोर्ट था। उसके बाद मार्केट ने जो है साढ़े बारह एक बजे के बाद रिकवर किया और रिकवर में मार्केट ने जैसे कि आ, करीब डेढ़ सौ से पौने दो सौ पॉइंट्स का आप लोगों को यहाँ पर रिटर्न दिया और फिर उसके बाद मार्केट आखिरी के एक डेढ़ घंटे फिर से सरेंडर करके चला गया। तो आज ऐसा नहीं था कि आपको वॉलेटिलिटी मार्केट में नहीं मिला, खोलते के साथ आपको वॉलेटिलिटी मिली अप साइड में, उसके बाद डाउन साइड में मिली। हमारा कन्विक्शन आज का किस साइड का था? हमारा conviction straight forward down side का था। हालांकि एक बार लग रहा था कि मार्केट अगर पंद्रह मिनट की कैंडल अगर छः सत्रह छः सौ के ऊपर होल्ड कर लेता है तो फिर मार्केट में ट्रेंड पॉजिटिव हो सकता है, बट पंद्रह मिनट के बाद ही जस्ट अगली कैंडल से ही गिरावट स्टार्ट हो गई। तो मार्केट में जैसे ही गिरावट स्टार्ट हुई इसका मतलब ट्रेंड नेगेटिव कंफर्म हो गया और उसके बाद मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया। और जैसे कि हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि जैसे ही मार्केट ओपन होता है, अगर हमारे बताए हुए लेवल से नीचे या बहुत ज़्यादा ऊपर ओपन होता है तो हम सुबह प्री मार्केट ओपन होते के साथ ही आपको अपडेट कर देंगे। तो हम लोगों ने क्या ओपन दिया था आपको कि मार्केट का जो डे का सपोर्ट है वो है आपका सत्रह चार सौ पचास से पाँच सौ पच्चीस। मार्केट आपके जो लेवल टेस्ट कर सकती है डाउन साइड में सत्रह पाँच सौ पचास से लेकर पाँच सौ पच्चीस के हैं और उसके बाद मार्केट आपको रिकवरी में ये टारगेट दे सकती है। तो मार्केट जो है खुलते के साथ ऊपर गया, फिर उसके बाद मार्केट ने ये वाले टारगेट्स आपको दिखाए, सपोर्ट लिया, सपोर्ट के बाद रिवर्सल आया। और जो लाइव सेशन हम लोगों ने आपके लिए कंडक्ट किया था ये था आपका लाइव सेशन।
ट्रेडिंग वॉरियर चैनल के ऊपर। तो यहाँ भी हम लोगों ने आपको बोला था जाते वक्त कि एक बजे के आसपास या एक बजे के बाद आप लोग कॉल ऑप्शन की साइड में, यानी कॉल वाले साइड में ही आप लोग जो है ज़ीरो टू हीरो कॉल लेना। और एग्जैक्ट अगर आप देखोगे तो डेढ़ बजे के बाद ही एग्जैक्ट मार्केट के अंदर शार्प बाउंस बैक आया, तो काफ़ी लोग के स्क्रीनशॉट भी मेरे पास आए और मार्केट में अच्छा पैसा उन्होंने बनाया। बट काफ़ी लोग मिस भी कर गए क्योंकि बहुत डिफिकल्ट होता है उस टाइम पे कॉल लेना। इसी तरह से हम लोग निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक भी आज चालीस हज़ार आठ सौ नवासी के लेवल पर ओपन हुआ, काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन के साथ ओपन हुआ और लो बनाया चालीस हज़ार तीन सौ साठ का, हाई बनाया इकतालीस एक सौ उनसठ का। तो निफ्टी बैंक का भी कुछ कुछ ट्रेंड जो था एग्जैक्ट वैसे ही था, यानी कि चालीस सात सौ आठ सौ के सपोर्ट को भी निफ्टी बैंक ने तोड़ा और उसके बाद एक नया लो बनाया, फिर उसके बाद रिकवरी आया। मतलब आज का जो सेशन था काफ़ी वॉलेटाइल था, बट ट्रेंड जो था अगर आप देखेंगे तो डाउनवर्ड ट्रेंड ज़्यादा था। एक बार के लिए निफ्टी ने फिर भी जो ओपनिंग लेवल थे उसको रिट्रेस किया, बट बैंक निफ्टी जो है चालीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास गया, उसके बाद वापस आ गया। तो आज का मार्केट था बेरिश में। अब सवाल ये आता है कि कल का मार्केट कैसे जाए, तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले ग्लोबल मार्केट का माहौल चेक कर लेते हैं कैसा चल रहा है। निफ्टी हमारा गिरावट में गया, सेंसेक्स के अंदर गिरावट आधा परसेंट की गिरावट थी, निफ्टी बैंक के अंदर गिरावट ज़्यादा थी। निफ्टी बैंक के अंदर गिरावट सबसे ज़्यादा है, करीब डेढ़ परसेंट से लेकर पौने दो परसेंट के आसपास की गिरावट आज हुई। और इसके बाद हम बात करेंगे अमेरिकन मार्केट। अमेरिकन मार्केट बाईस सितंबर को डाउ जोन्स हल्का सा पॉजिटिव फिलहाल यहाँ पर दिख रहा है। आ, इसके बाद अगर हम बात करें नैस्डैक नेगेटिव में है, S and P five hundred negative में है। तो अमेरिकन मार्केट अभी भी बेरिश मोड में ही नज़र आ रहे हैं। इसके बाद अगर बात करेंगे यूरोपियन मार्केट में लंदन की, तो लंदन मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट के आसपास है, कंफ्यूज है। पेरिस मार्केट में गिरावट है करीब पौने एक परसेंट की। फ्रैंकफर्ट डैक्स जर्मनी के अंदर भी पौने एक परसेंट गिरावट है। तो अगर हम बात करें ग्लोबल मार्केट का जो माहौल है वो भी थोड़ा सा बेरिश है। जापान के अंदर गिरावट है, हांगकांग की मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा गिरावट है, चाइनीज़ मार्केट के अंदर भी गिरावट है, सभी मार्केट्स के अंदर गिरावट है। और इसी वजह से आज हम लोग देखें तो हमारी मार्केट ने भी इसी ट्रेंड को फॉलो किया। और 0.75 का जो रेट हाइक है, यहाँ पर कहानी ख़त्म नहीं होती है। अभी इस साल के अंदर आपको दो रेट हाइक और देखने के लिए मिल सकते हैं। इसीलिए बाज़ार क्या कर रहा है, पहले से ही फैक्टर इन करके चल रहा है आने वाले रेट हाइक को। बट ये जो गिरावट है ज़्यादा दिन नहीं होगी, मुश्किल से एक या डेढ़ हफ्ते की गिरावट होगी या फिर बाज़ार साइडवेज जाएगा, उसके बाद बाज़ार आपको वापस एक अच्छे लेवल देगा और प्रीवियस हाई को तोड़ेगा निफ्टी बैंक। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं एफ I S का आज का कोर्स ऑफ एक्शन क्या है। तो ये है आज का बाईस सितंबर का डेटा। अगर हम बात करें एफ I S ने आज कितना बेचा है, पच्चीस सौ करोड़ की भयंकर बिकवाली की है। पच्चीस सौ करोड़ की भयंकर बिकवाली के साथ अगर हम बात करें मंथली डेटा में, तो सितंबर का जो मंथली डेटा है, आई थिंक ये लोग सेल की तरफ चले जाने चाहिए, बिकॉज जिन्होंने जितना खरीदा है उतना ऑलमोस्ट बेच दिया है। हाँ, तो एग्जैक्टली सिर्फ चार सौ तिरपन करोड़ की खरीदारी रह गई है। और अगर कल और अगर ये लोग बेच देते हैं चार सौ पाँच सौ करोड़ का माल, तो फिर माइनस में आ जाएंगे, यानी कि जो ट्रेंड हम लोगों को पहले देखने के लिए मिल रहा था वही ट्रेंड यहाँ पर इन लोगों का वापस से कंटिन्यू हो जाएगा। इसी तरह हम लोग बात करेंगे डी I S की, तो देख लेते हैं कि डी I S ने हम लोगों को कैश मार्केट में कुछ सपोर्ट दिया है या नहीं दिया है। तो डी I S monthly data में तो पिछले महीने से बेच ही रहे हैं, बट हाँ एक चीज़ अच्छी है कि जब एफ I S बेच रहे हैं तो यहाँ पर डी I S support देने की हम लोगों को कोशिश कर रहे हैं। तो इसका मतलब देखो डी I S already बहुत बेच चुके हैं। अगर आप देखेंगे ना डी I S मंथली डेटा पर आते हैं हम लोग। तो जब एफ I S पिछले महीने लगातार खरीद रहे थे तब हमारे डी I S क्या कर रहे थे, मार्केट में बेच रहे थे। और इस बार भी जब एफ I S खरीद रहे थे तब हमारे मार्केट में लगातार डी I S क्या कर रहे थे, बेच रहे थे। तो इसका मतलब अगर एफ I S की तरफ से सेलिंग आती भी है आने वाले एक डेढ़ हफ्ते, तो हमारे डी I S क्या करेंगे, बाइंग स्टार्ट करेंगे। और हमारे डी I S buying करेंगे तो हमारी मार्केट के अंदर जो डाउनफॉल आएगा तो बहुत ज़्यादा डीप नहीं होगा, हमारी मार्केट जो है स्टेबल रहेगा। और इसी वजह से ग्लोबल मार्केट का कहना है कि इंडियन स्टॉक मार्केट सबसे स्टेबल है, इंडियन इकोनॉमिक सबसे स्टेबल है पूरी ग्लोबल मार्केट में, पूरी ग्लोबल इकोनॉमिक में। तो यहाँ पर जो सेलिंग आ रही है एफ I S की तरफ से, इससे हम लोगों को फ़िलहाल ज़्यादा चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना भी उनका सेलिंग प्रेशर आएगा उसको हमारे डी I S क्या कर लेंगे, अब्जॉर्ब कर लेंगे। तो इन्होंने आज जो बेचा है वो डेफिनेटली एक दो दिन बाद फिर से ये लोग खरीदने के लिए आना ही पड़ेगा, क्योंकि इनको ये मालूम है कि डी I S already काफ़ी बेच चुके हैं, तो उनके पास खरीदने के लिए कैश काफ़ी है, तो डी I S खरीद सकते हैं। अब इसके बाद हम लोग आते हैं पी सी आर रेशियो। तो ये हम लोग आ चुके हैं निफ्टी का पी सी आर रेशियो बाईस सितंबर का कितना, आज का जो क्लोजिंग है, आज का P C R ratio zero point seven eight का है। और लाइव मार्केट में भी आपको बोला गया था कि सत्रह पाँच सौ का लेवल मार्केट किसी भी कीमत पर तोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि पुट राइटिंग बहुत ज़बरदस्त थी सत्रह पाँच सौ के लेवल पर इंट्राडे में, और आपको लाइव दिखाया भी था कि सत्रह पाँच सौ पर पुट राइटिंग काफ़ी अच्छी खासी है। तो मार्केट ने सत्रह पाँच सौ के लेवल को रिस्पेक्ट किया, पी सी आर रेशियो काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका था और मार्केट में ज़्यादा सेलिंग प्रेशर आता भी तो उसको मार्केट जो है ज़्यादा देर जो है उसको रोकने नहीं देती और मार्केट में वापस डेफिनेटली बाइंग आनी थी। अब पी सी आर रेशियो कितना है, अब अगले हफ्ते की एक्सपायरी का वो है ज़ीरो पॉइंट एट नाइन का। किसी ने मुझसे पूछा भी था लाइव सेशन में कि सर हम लोग कल के दिन कॉल ऑप्शन लेकर के जाएँ पुट ऑप्शन, तो उनको हमने मना किया था कि अभी कॉल ऑप्शन मत लेना, क्योंकि अभी मार्केट के अंदर ग्लोबल मार्केट थोड़ा सा वीक नज़र आ, नज़र आ रहा है, ऐसे में कॉल ऑप्शन में काफ़ी रिस्क रहेगा। बट देखो काफ़ी लोग यहाँ पर कॉल को शॉर्ट करके गए, बेच करके गए। ये एक सरप्राइजिंग डेटा है, बहुत भयंकर कॉल राइटिंग हुई है उन्नीस हज़ार के लेवल पर। अड़तालीस लाख सत्तानवे हज़ार पचास शेयर्स आज कॉल बेच करके गए हैं ट्रेडर्स। इसका मतलब बाज़ार में कहीं ना कहीं वीकनेस का अंदेशा पहले से ही लगाया जा रहा था। और नीचे की साइड में हम लोग आते हैं तो सबसे ज़्यादा जो second highest open interest built up हुआ है पुट की साइड में, कॉल राइटिंग की साइड में, वो सत्रह सात सौ का है। तो सत्रह सात सौ का लेवल हमारे लिए कल एक रजिस्टेंस का काम करेगा, स्मॉल रजिस्टेंस। इसके बाद हम लोग सपोर्ट की तरफ देखते हैं तो सत्रह हज़ार पाँच सौ का ही हम लोगों को फ़िलहाल सपोर्ट नज़र आ रहा है। बट अनफॉर्चुनेटली अगर बाज़ार इसके नीचे ही ओपन होता है तो ऐसे में हमारा जो सपोर्ट बाज़ार के लिए रहेगा वो सत्रह हज़ार चार सौ चालीस से लेकर के तीन सौ पचास का ये रेंज हमारे लिए एक बड़ी सपोर्ट का काम करेगी। अगर इसको तोड़ेगा बाज़ार तब उसके बाद हमारे बाज़ार में जो टेंशन है वो और ज़्यादा बढ़ सकती है। तो फिलहाल यहाँ से इस डेटा को हम लोग जो है ज़्यादा ख़राब नहीं मानेंगे, इसको हम लोग ठीक ठाक मानेंगे, एवरेज है, क्योंकि पीसीआर रेशो हमारे कंफर्टेबल है। पीसीआर रेशो हमारा कितना है, 0.89 के आसपास है। तो पीसीआर रेशो को हम लोग पॉजिटिव साइड में फिलहाल लेकर के चल रहे हैं। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गैप डाउन से खुलता है या खुलने के बाद गिरावट होती है सौ डेढ़ सौ पॉइंट की, तो हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी होगा। इसके बाद चार्ट पर जाने से पहले हम लोग देख लेते हैं दुनिया की पांच सबसे बड़ी कंपनीज का क्या हालचाल है। गूगल का शेयर सौ डॉलर के नीचे फिसल चुका है, बाइंग करने के लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी बन रही है। टेस्ला का स्टॉक आज तीन सौ डॉलर के नीचे फिसला है, यहाँ भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। माइक्रोसॉफ्ट का स्टॉक अभी कंफर्टेबल जोन में नहीं आया है बाई करने के लिए। एप्पल का शेयर एक सौ चालीस डॉलर के लेवल के आसपास गिरता है, वहाँ तक आता है तो वहाँ से हम लोग बाइंग करेंगे। अमेजन का स्टॉक एक सौ बीस डॉलर के लेवल को तोड़ चुका है, तो यहाँ से हम लोग थोड़ा थोड़ा एडिशन करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ से अमेजन हो गया और आपका टेस्ला हो गया, गूगल हो गया, इन तीन शेयर्स के अंदर अच्छा कन्विक्शन निकल करके आ रहा है, अच्छे लेवल्स पर ये हमको मिल रहे हैं। यूएस के 10 साल की बॉन्ड यील्ड चार परसेंट की आज तेज़ी है। देखिए देखते देखते कहाँ पहुँच गया। एक टाइम पर इनकी जो यूएस के बॉन्ड यील्ड हुआ करती थी 1.8 से लेकर के 1.6 के बीच में हुआ करती थी, और आज आप देखिए कहाँ पहुँच चुका है, लगभग चार परसेंट के आसपास जाने वाला है टोटल में, और आज ही चार परसेंट हाई बनाया है। तो मतलब गजब के यहाँ पर आप देख रहे हैं कि तेज़ी आ रहा है, ये रिसेशन का क्लियर इंडिकेशन है। और क्रूड ऑयल की बात करी जाए तो क्रूड ऑयल फिलहाल छियासठ सौ के लेवल के आसपास होल्ड कर पा रहा है। डाउ जोन्स के अंदर गिरावट अभी सौ पॉइंट्स के आसपास की है। नैस्डैक के अंदर गिरावट जो है स्टार्ट हो चुकी है। अगर हम लोग डाउ जोन्स के बाद अगर हम लोग नैस्डैक का एक बार चार्ट देख लेते हैं तो फाइव मिनट का चार्ट आपके सामने लगा है। बाजार यहाँ पर ओपन हुआ गैप डाउन के साथ और उसके बाद थोड़ा सा डिप मारा। अभी बाजार जो है हल्का सा रेड में यानी कि नीचे के लेवल पर ही ट्रेडिंग कर रहा है। तो बाजार में अभी यहाँ पर इनका सपोर्ट इनको मिल सकता है जो लास्ट वो है ग्यारह हज़ार चार सौ पचहत्तर से लेकर के चार सौ साठ का। तो अगर बाज़ार यहाँ से रिकवर कर लेता है तो ठीक है, नहीं तो फिर हमारे बाज़ार के लिए ख़राब संकेत होंगे कल के लिए। तो इसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ से, देखिए यूएस डॉलर, यूएस डॉलर लगातार कितना भयंकर गिरावट में है, 81 डॉलर के आसपास जा चुका है। बहुत खतरनाक सिचुएशन है। तो ये हमारे लिए अच्छे संकेत नहीं है और आईटी सेक्टर के लिए तो बहुत ख़राब संकेत है। इसके बाद हम लोग आते हैं, हमारा मार्केट कहाँ पर क्लोज हुआ है, सत्रह छः सौ उनतीस, और एसजीएक्स निफ्टी ने सत्रह छः सौ के लेवल को तोड़ दिया है। तो अगर कल मार्केट हमारा सत्रह हज़ार पाँच सौ पच्चीस के आसपास ही ओपन होता है तो हमारे लिए सत्रह पाँच सौ का सपोर्ट हो सकता है काम ना करें। तो इसके लिए हम लोग एक चार्ट पर चलते हैं। तो ये हम लोगों ने चार्ट लगा लिया, इसको हम लोग फिफ्टीन मिनट में कन्वर्ट कर लेते हैं। फिफ्टीन मिनट में अगर हम लोग कन्वर्ट करते हैं चार्ट को तो आप देखिए कि मार्केट ने जो आपका ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन के आसपास ही आकर के मार्केट ने रिवर्सल लिया। रिवर्सल के बाद मार्केट जो है धीरे धीरे करके आप देखेंगे तो मार्केट जो है डाउनवर्ड ट्रेंड में आ रहा है, यानी कि मार्केट गिरता है, फिर एक रेंज में एक रजिस्टेंस लेता है, फिर गिरता है, फिर रेंज में आता है। तो अगर मार्केट कल फिर से गिरता है तो मार्केट के लिए जो सपोर्ट बन करके आ रहा है वो कितने का बन करके आ रहा है, सत्रह हज़ार तीन सौ पचहत्तर से लेकर के चार सौ चालीस का। ये हमारे मार्केट के लिए कल सपोर्ट होना चाहिए और ये हमारे लिए बाइंग रेंज भी हो सकता है। यहाँ से हम एक छोटा सा ऐसा लगाएंगे जो कि इसमें रहेगा सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी का। ये कल के लिए लेवल है आपके। तो सत्रह हज़ार तीन सौ पचहत्तर से लेकर चार सौ चालीस के बीच में अगर मार्केट कल आपको मिलता है इंट्राडे में तो यहाँ से हम लोग एक छोटा सा असर लगाएंगे। रिवर्सल के लिए हम लोग सौ से डेढ़ सौ पॉइंट्स का रिवर्सल के लिए हम लोग प्ले कर सकते हैं, जैसा हम लोगों ने एक बजे के आसपास कहा था। एंड uh, अगर सपोज मार्केट इसके बाद अगर हम इसको थोड़ा चार्ट को जूम आउट करते हैं तो आप देखिए सत्रह चार सौ अस्सी ये एक लेवल है जहाँ पर हमारे को पहला सपोर्ट कल मिल सकता है रिवर्सल के लिए। और जो ब्लू लाइन है अगर उसके ऊपर निकलता है मार्केट तभी हम लोग बाइंग की तरफ देखेंगे। तो क्लियर कट कल हम लोगों के लिए क्या है, देखिए अगर मार्केट जो है यूएस मार्केट ठीक ठाक क्लोज हो जाती है ग्रीन में या फिर फ्लैट के आसपास, तो हमारी मार्केट जहाँ पर क्लोज हुई है वहीं के आसपास खुलेगी। ऐसे में हमारा मार्केट के लिए सपोर्ट रहेगा सत्रह पाँच सौ का रहेगा। तो कल हम लोग क्या करेंगे, हमारा मार्केट जो सपोर्ट रहेगा सत्रह हज़ार तीन सौ अस्सी तीन सौ पचहत्तर का आप लोग लगा लेना स्टॉप लॉस चार सौ चालीस इस रेंज में आएगा तो आप लोग बाइंग करेंगे। स्टॉप लॉस आपका रहेगा कितना, सत्रह दो सौ अस्सी का। और टारगेट कल मार्केट आपको रिवर्सल में दे सकता है सौ से डेढ़ सौ पॉइंट्स का हम लोग लेकर के चल रहे हैं, यानी कि आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास का फर्स्ट टारगेट आपको मिल सकता है। इसके बाद सत्रह हज़ार पाँच सौ नब्बे का दूसरा टारगेट और सत्रह हज़ार छः सौ चालीस का तीसरा टारगेट मार्केट आपको दे सकता है। तो ये है आपका निफ्टी के लिए कल की कन्विक्शन। कन्विक्शन क्या है? कन्विक्शन फिलहाल ये है कि अगर मार्केट गैप डाउन लेता है सौ सवा सौ पॉइंट्स का और वहाँ से अगर खुलने के बाद मार्केट और पचास पॉइंट नीचे आता है तो वो हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी होगा। तो ये है फिलहाल आपके कल के लेवल्स। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे निफ्टी बैंक के बारे में सेकंड वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much for listening us, have a nice day.